बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की क्लास के अंदर हम देखने वाले हैं कि क्लस्टरिंग क्या होती है, ख़ासतौर पे के मीन्स क्लस्टरिंग क्या होती है। और क्लस्टरिंग को बड़ी डिटेल में हम पहले थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ेंगे, फिर उसके बाद प्रैक्टिकल पार्ट पढ़ेंगे। तो ये जो लेक्चर है ये थोड़ा सा बड़ा भी हो सकता है, बट we will see कि हम किस तरीके से इस लेक्चर को यूटिलाइज कर सकते हैं for better understanding of clustering and K means clustering. Clustering data science के अंदर क्यों की जाती है? सबसे पहले इस पॉइंट को हम अंडरस्टैंड करते हैं कि क्लस्टरिंग डेटा साइंस में क्यों की जाती है, इसकी रीज़न क्या पड़ी। तो मैं यहाँ पे अगर लिखूं डेटा साइंस, इसका मतलब क्या है? जब हमने स्टार्ट में शुरू किया था बिल्कुल हमने बोला था साइंस बिहाइंड द डेटा, ऐसे ही है, साइंस बिहाइंड द डेटा। अब जो साइंस थी बिहाइंड द डेटा, डेटा तो हमें पता है नंबर्स हो गए, कोई भी इंफॉर्मेशन होगी किसी भी किस्म की, और इस वक्त जो डेटा है काफ़ी बाइट्स, ट्रिलियन बाइट्स से भी ऊपर जा रहा है काम, जिलियन बाइट्स अगर किसी को पता है तो उसके अंदर जा रहा है काम। और अगर हम क्विंटिलियन की बात करें वो भी है, इस तरह के काफ़ी बाइट्स की टर्म्स आती है। मैं सिंपली कहूँगा बहुत ज़्यादा डेटा। तो साइंस बिहाइंड द डेटा क्या है कि डेटा के पीछे छुपे हुए पैटर्न्स देखना, डेटा में क्या है, क्यों है, कहाँ पे है, किस वजह से है, यानी कि सारे डब्ल्यू एच क्वेश्चंस। स्टैट के दौरान मैंने आपको ये चीज़ें बताई थी कि डब्ल्यू एच क्वेश्चन जो हैं वो आपको बताते हैं कि डेटा किस चीज़ से बिलोंग करते हैं, डेटा की टाइप क्या है, कंपोजिशन क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, कहाँ से आया, किसने बनाया डेटा, सारा कुछ उसके बारे में हम देखते हैं। अदर देन दैट, जब डेटा आ जाता है उसके बीच में से जब हम पैटर्न्स रिकग्निशन करते हैं तो ये एक बहुत बड़ी एक आप कह लें कि टर्म है जो हम यूटिलाइज करते हैं फॉर डेटा अंडरस्टैंडिंग। पैटर्न्स के साथ साथ हम जब डेटा को एक्सप्लोर करते हैं तो एक बहुत बड़ा पार्ट जो है डेटा को एक्सप्लोर करने का, that is held by clustering. So clustering आपके पैटर्न्स को बताती है, आपके डेटा को एक्सप्लोर करके बताती है, आपके डेटा को अंडरस्टैंड करने में आपको हेल्प करती है, ठीक है, और आपको डेटा के बारे में डिफरेंट ग्रुपिंग बताती है कि कौन सा डेटा किसके साथ बिलोंग कर रहा है, यानी कि रिलेशनशिप ऑफ द डेटा. इसके अलावा अगर इसको मैं एक लाइन में बनाऊं तो क्लस्टरिंग एक फंडामेंटल टेक्निक है। अगर मैं क्लस्टरिंग की बात करूं, ये बहुत ही फंडामेंटल टेक्निक है, फंडामेंटल टेक्निक, टेक लिखूंगा मैं यहाँ पे, जो डेटा साइंस में यूज होती है और machine learning में यूज होती है, ठीक है। ये अनसुपरवाइज्ड machine learning है, यस, जैसा कि मैंने आपको पहले कल सुपरवाइज्ड और अनसुपरवाइज्ड का फर्क बताया था। अनसुपरवाइज्ड है यानी कि इसमें हम लेबल्स नहीं देखते, सिर्फ और सिर्फ फीचर्स को देखते हैं। अनसुपरवाइज्ड machine learning मेथड है और इसमें हम क्या आइडेंटिफाई करते हैं?
वही सारा कुछ, groups of data, patterns of data, और साथ में आप डेटा के वो वाले पॉइंट जो सिमिलर हैं, सिमिलैरिटीज, या अगर आप सिमिलैरिटीज देखेंगे तो ऑब्वियसली आप डिफरेंसेस भी देखते हैं क्लस्टर्स के, इंट्रा और इंटर की जो कल हम बात कर रहे थे। तो ये सारा कुछ हमें क्लस्टरिंग बताती है, ठीक है। और इसी वजह से क्लस्टरिंग जो है ये हर किसी फील्ड में जब आप एक, अ, ऊपर वाले लेवल पे जाके ज़्यादा डेटा को एक्सप्लोर कर रहे होते हैं तो क्लस्टरिंग बहुत ज़्यादा दफ़ा वहाँ पे यूज़ होती है। Most of the time people also use this technique in exploratory data analysis. EDA के अंदर भी लोग यूज करते हैं। रीजन क्या है? रीजन यही है कि जी ईडीए के अंदर आप क्लस्टरिंग इस वजह से करते हैं ताकि आपको डेटा के बारे में इंफॉर्मेशन मिले। आपको याद होगा मैं हमेशा डेटा के चार सिमतैन आपको बना के बार बार बताता हूँ। अगर डेटा यहाँ पे है तो सबसे पहले हमारे पास डेटा की कंपोजिशन है, फिर डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन है, फिर डेटा का कंपैरिजन है और डेटा का रिलेशनशिप है। तो ये सारी चीजें यानी कि कनेक्शन, ये चार चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। और क्लस्टरिंग आपको क्या-क्या बताती है? क्लस्टरिंग आपको कंपोजिशन भी बताती है कि कौन सा डेटा कहाँ पे है, आपको डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन भी बताती है based on different clustering method, आपको डेटा का कंपैरिजन भी बताती है कि ये ग्रुप दूसरे से डिफरेंट है, और रिलेशनशिप भी बताती है कि दो ग्रुप सिमिलर है आपस में, दो ग्रुप सिमिलर नहीं, ठीक है, और कितनी सिमिलैरिटी है। तो ये सारा कुछ अगर हम एक डिफाइंड लाइन में देखें तो क्लस्टरिंग के फायदों में आता है, ठीक है। अब इसको अगर मैं टॉप सिक्स पॉइंट्स के अंदर लिखूं कि क्लस्टरिंग के कौन-कौन से फवायद हैं, तो ये गलत नहीं होगा कहना कि अगर हम पहला स्टार्ट करें बेनिफिट्स ऑफ क्लस्टरिंग, कि क्लस्टरिंग हमने करनी क्यों है, वजह क्या बन गई है। अगर हम बेनिफिट्स देखें ऑफ क्लस्टरिंग, या हम इसको ये भी कह सकते हैं क्लस्टरिंग विद बेनिफिट्स। तो पहला जो है हमारे पास डेटा एक्सप्लोरेशन एंड अंडरस्टैंडिंग, सबसे पहली चीज डेटा एक्सप्लोरेशन एंड मैं यहां पे बेटर अंडरस्टैंडिंग लिख देता हूं। पहला काम ये, यानी कि आप डेटा को एक्सप्लोर करते हैं, डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं, डेटा की स्ट्रक्चर देखते हैं, डेटा की नेचुरल ग्रुपिंग देखते हैं कि जब आपने डेटा को लिया या कलेक्ट किया नेचुरल ग्रुप कौन से बने, डेटा में पैटर्न कैसे बने, डेटा में आउटलायर हैं कि नहीं है, कल हमने जो टाइप्स देखी थी। और ये exploratory phases of data science के लिए बहुत जरूरी हो जाता है, यानी कि ईडीए के लिए, जो मैंने आपको पहले बताया, ठीक है। Second one is pattern detection.
तो जब हम पैटर्न डिटेक्ट कर रहे होते हैं तो क्लस्टरिंग क्या करती है, आइडेंटिफाई पैटर्न्स करने में हमें हेल्प करती है, जिससे हमें डेटा का ट्रेंड पता चलता है, ट्रेंड ऑफ द डेटा। ठीक है, इसकी, इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जब आप एक डेटा को ड्रॉ करते हैं, आपके पास एक क्लस्टर यहाँ पे है, एक क्लस्टर यहाँ पे है, एक क्लस्टर यहाँ पे, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हो सकता है ये हाई सैलरी वाला क्लस्टर हो, ये मिडल वाला, ये लो वाला। सो इससे हमें पैटर्न भी पता चल जाता है कि हमारे पास तीन किस्म के सैलरी के ग्रुप्स हैं, जो पैटर्न है उनका ये जा रहा है। Just giving you an example when you are drawing cluster inside the data. तीसरी आपके पास जो कल मैंने आपको चीज बताई थी, दैट वाज डायमेंशनैलिटी रिडक्शन। इससे आप डायमेंशनैलिटी रिडक्शन भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप इससे जो ज्यादा पैरामीटर हैं उनको ड्रॉ करते हैं और देख लेते हैं, अच्छा ठीक है ये दो तो आपस में एक ही हैं, तो आप उसमें इंपॉर्टेंट वाला चूज कर लेते हैं और गैर इंपॉर्टेंट जो होता है वो उसे निकाल देते हैं। ठीक है, तो हम ईच क्लस्टर को एज ए पॉइंट देखते हैं यहाँ पे, और अगर हमारे cluster easy to work with हो हम वो वाले सेलेक्ट कर लेंगे, बाकी हम निकाल देंगे। सो डायमेंशनैलिटी रिडक्शन इसके अंदर आ जाता है। फिर आपका प्री प्रोसेसिंग आ जाती है क्लस्टरिंग के साथ। ठीक है, प्री प्रोसेसिंग कैसे आती है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। प्री प्रोसेसिंग स्टेप के अंदर क्लस्टरिंग कैसे इस्तेमाल हो सकती है। Machine learning से पहले आप प्री प्रोसेसिंग करते हैं, जिसमें आप डेटा को स्केल करते हैं और डेटा के आउटलायर्स वगैरह रिमूव करते हैं। ऐसे ही है, ये सारा कुछ हम करते हैं ना। तो आउटलायर रिमूवल के लिए भी तो एक टाइप है ना क्लस्टरिंग की, कि जो पास पास है वो पास आ जाए, डेंसिटी बेस्ड क्लस्टरिंग जो होती है, और दूर वाले वो हम आउटलायर डिटेक्ट करके उनकी एक रेंज बना के उनको हम निकाल दें। या हम ये करते हैं कि हम, हमारे पास मिसिंग वैल्यूज है। मैं यहाँ पे एक एग्जांपल देता हूँ मिसिंग वैल्यू की। हम मिसिंग वैल्यूज कैसे इंप्यूट कर रहे थे पता है आपको? मीन, मीडियन या मॉड के साथ रिप्लेस करके। तो क्लस्टरिंग में एक टर्म होती है which is called as centroid, यानी कि क्लस्टर का मीन। आप असल में उस क्लस्टर के सेंट्रॉइड के साथ मिसिंग वैल्यू को रिप्लेस कर रहे होते हैं। सही है, इसका मतलब ये कि ज्यादा एक्यूरेसी के लिए आप क्लस्टर के सेंट्रॉइड से प्री प्रोसेसिंग कर सकते हैं। या आप क्या करते हैं, डेटा सेट को रिड्यूस करके आप नया क्लस्टर भी बना सकते हैं। नया क्लस्टर फॉर एग्जांपल आपके पास ये बहुत बड़ा क्लस्टर है, आप यहाँ पे सेंट्रॉइड से इर्द गिर्द कोई फासला डिसाइड करके आप कहें कि जो करीब करीब वाले ज्यादा पॉइंट्स हैं वो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, बाकी मैं रिमूव कर रहा हूँ अपने डेटा को क्लीन करने के लिए। ये वही टर्म है जैसे हम आउटलायर्स डिटेक्ट करके निकाल देते थे। सो मिसिंग वैल्यूज इंप्यूटेशन में भी क्लस्टरिंग हेल्प कर सकती है और आउटलायर डिटेक्शन में भी। तीसरी चीज, इनर्शिया एक चीज होती है। इनर्शिया क्या होता है? आपके सेंटर के पास पास कितने पॉइंट्स हैं।
एक पॉइंट सेंटर से दूर है ना, उसका इनर्शिया कम होगा, जो पास वाले उनका इनर्शिया ज्यादा होगा। इनर्शिया क्या होता है वो विल सी दैट इंशाल्लाह, और इसमें ये चीज भी डिस्कस करेंगे। So pre processing number five, number five is really important, this is called image segmentation. क्योंकि हम डीप लर्निंग की तरफ और unsupervised machine learning की तरह आगे आगे बढ़ रहे हैं और हमने कंप्यूटर विजन के अंदर भी इसकी एग्जांपल देखनी है, तो कंप्यूटर विजन में आप के मीन्स क्लस्टरिंग को यूज कर सकते हैं फॉर इमेज सेगमेंटेशन। ठीक है, आप क्या करते हैं, आप ब्लैक एंड व्हाइट यानी कि बाइनरी डेटा में कन्वर्ट कर देते हैं इमेज को। एक आपके पास जीरो वाला हो जाता है क्लस्टर और एक होता है वन वाला। ठीक है, तो बाइनरी कलर्स मतलब क्या होते हैं कि एक टोटली ब्लैक है, एक वाइट है, तो आप इन दोनों को सेपरेट कर सकते हैं। इसकी एक बड़ी मिसाल आपको दे देता हूँ, चले क्या याद रखेंगे। बैकग्राउंड रिमूवल वाली ऐप्स देखी है आपने, वो क्या हो रहा है उसमें किसी को पता है? आप असल में के मीन्स की बेस पे कर रहे हैं सारा काम। के मीन्स प्लस प्लस हो सकता है, या इमेज सेगमेंटेशन आप कर रहे हैं based on the different algorithms. वो कौन से एल्गोरिथम है, क्यों पहले अडोब के अंदर ये बैकग्राउंड रिमूवल इतना मुश्किल था और आजकल क्यों आसान है? क्योंकि आप एक इंसान की शक्ल देखते हैं और उस पर मॉडल ट्रेन किया हुआ है, आप उसका फोकस देखते हैं कि इस पे फोकस ज्यादा है, पीछे डेप्थ फील्ड कम है, तो वो ऑटोमेटिकली आप तस्वीर रखते हैं। एल्गोरिथम इतने स्पीडी हो गए हैं, उनको पता चल जाता है कि यहाँ पे इसके बालों को भी हमने क्लीन करना है और यहाँ पे इसके बाजुओं को भी क्लीन करना है और पीछे से बैकग्राउंड हमने रिमूव करना है। अब अगर आपने बैकग्राउंड रिमूव करना है तो रश वाली तस्वीर का करके देखिएगा क्या हाल होता है। रीजन क्या है, आप फोकस में हैं, एक दो बंदे बीच में से उठ जाने, ठीक है, और इसी वजह से आपको ये सारी चीजों का ख्याल रखना पड़ता है कि इमेज सेगमेंटेशन के अंदर डिफरेंट एल्गोरिथम्स काम कर रहे हैं। वो कौन से एल्गोरिथम है? वो यही एल्गोरिथम है जिन पे हम काम कर रहे हैं। ठीक है, इसी वजह से अक्सर औकात लोगों को machine learning यूजर ज्यादा हैं आजकल, आज के दौर में, ठीक है, लेकिन नॉलेज बहुत कम लोगों के पास है। So I would highly recommend, अगर आप machine learning के ऊपर काम कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए इसके पीछे टेक्निक क्या है। चलो मैथमेटिक्स नहीं आती, दैट्स टेक्निक्स का तो पता होना चाहिए ना। ठीक है, समझ आ गई इस बात की इमेज सेगमेंटेशन की। नंबर सिक्स पे चलते हैं, recommended, recommendation system, not recommended system, recommendation system के अंदर रिकमेंडेशन सिस्टम क्या है? आप आज एक गाना सुनते हैं यूट्यूब पे या कोई वीडियो देखते हैं, उसी तरह की क्यों आने लग जाती है, वजह क्या है, कोई बता सकता है?
क्लस्टरिंग। उन्होंने हर वीडियो का क्लस्टर बनाया हुआ है बेस्ड ऑन द कीवर्ड्स जो हम उन्हें देते हैं। पैटर्न्स बने हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं हैशटैग डेटा साइंस यूज करता हूं और मेरी वीडियो आपने प्ले कर ली है एक दफा, तो उसी वीडियो को आप कितनी देर रिटेन कर रहे हैं, और जितनी देर उस वीडियो पे आप रिटेन करेंगे सिमिलर वीडियोस आपको शो होना स्टार्ट हो जाएंगी। यही वजह है अगर आप urdu या hindi में डेटा साइंस सीख रहे हैं तो आपको बाकियों को भी पता होता है urdu hindi में डेटा साइंस कौन सिखा रहा है। इंग्लिश में सीखेंगे तो इंग्लिश वालों को भी पता होगा। अब मैं स्टैट क्वेस्ट का एक चैनल है, बहुत ज्यादा देखता हूँ मैं, पूरी दुनिया में सबसे बेस्ट चैनल है वो स्टैट के लिए और machine learning के लिए, क्योंकि मैथमेटिक्स वो सिखाता है, स्टैट भी सिखाता है, मैथ भी, सारी चीजें। और मुझे हमेशा उस तरह की वीडियोज आ रही होती हैं अनटिल अनलेस मैं कोई न्यूज सुनने लग जाऊं वहां पे बैठ के। इसी वजह से मैंने हर चैनल के लिए लॉगिन अलहदा बनाया। फॉर एग्जाम्पल जहां पे मेरा codanics का काम है, usually I prefer not to listen और watch any videos on that, सिर्फ मैं डेटा साइंस से रिलेटेड काम करता हूँ। और जैसे ही मैं बिल्कुल सेपरेट हो जाता हूँ तब मैं आ, मतलब अपने नाम से एक बनाया हुआ है चैनल, कह लें कि अपना लॉग इन गूगल का, तो उसके थ्रू फिर मैं न्यूज़ सुननी हो या कोई रील्स देखनी हो या वैसे ही कोई इधर उधर की बातें देखनी हो तो मैं उस पर देखता हूँ। So this is how clustering works. अब समझ आइए रिकमेंडेशन सिस्टम में असल में चल क्या रहा है। आप शाहरुख खान लिखते हैं तो आपको फिल्में आएंगी ना, समझ रहे हैं बात को। आप फॉर एग्जांपल पाकिस्तान न्यूज लिखेंगे, आजकल जो पाकिस्तान में चल रहा है वो आएगा क्योंकि हॉट ट्रेंड के अंदर है। आप क्रिकेट लिखेंगे तो आपको कभी ये होगा कि उसमें उठ के कोई एक्ट्रेस आ जाए देखने के लिए, हाँ अनटिल अनलेस वो पीएसएल और आईपीएल के अंदर कोई उन्होंने गाना वाना ना गाया हो, ठीक है। या आप फॉर एग्जांपल मैं एक और मिसाल देता हूँ, आप कोई नात सुनते हैं, कोई कवाली सुन रहे हैं नुसरत की, या आप पोइट्री सुन रहे हैं यूट्यूब पे रील्स पे, आप देखेंगे एक चीज को आप ज्यादा देर देखते हैं आपको वही चीज दोबारा नजर आती है। नहीं आपको समझ आ रही इस बात की तो आज एक काम कीजिएगा छोटा सा, यूट्यूब रील्स पे जाइएगा या फेसबुक रील्स पे जाके जो आपको रील अच्छी लगे ना उसको कोई तीन मिनट के लिए चलने देना है आपने। हर तीन रील के बाद, दो रील के बाद आपको दोबारा से वो आएगी नजर, उसी किस्म का म्यूजिक भी। इसी वजह से रील्स और ये जितनी भी चीजें चल रही हैं ना, इसके ऊपर एल्गोरिथम म्यूजिक वाला भी है क्लस्टरिंग की बेस पे, इसके ऊपर हैशटैग्स वाला भी है, इसके ऊपर लोगों के फेस आते हैं कि नहीं आते ये भी है। तो रिकमेंडेशन सिस्टम में इस वक्त सबसे टॉप नॉच की स्किल यही है कि आपको एसईओ का अगर पता है तो वो रिकमेंडेशन सिस्टम के पीछे आपका फुल एल्गोरिथम चल रहा है। सो यू शुड नो कि हमने किस तरीके से इसको यूज करना है। कम से कम चलो बनाना तो दूर की बात, यूज करना तो आना चाहिए ना। तो दिस इज समथिंग जो क्लस्टरिंग से रिलेटेड है और ये बहुत वर्सटाइल चीज है। क्लस्टरिंग बहुत ज्यादा वर्सटाइल है और बहुत ही पावरफुल टेक्निक है डेटा साइंस की। अब आज का जो हमारा एल्गोरिथम है वो हम देखेंगे। उस एल्गोरिथम में सबसे पहले हम देखने वाले हैं के मीन्स क्लस्टरिंग क्या होती है, क्यों होती है, किस वजह से होती है, कौन कौन सी चीजें हैं, के क्या है इसमें, सेंट्रॉइड्स क्या होते हैं, ठीक है। फिर आपका एल्बो मेथड क्या है।
और एक और मेथड है सिलवट मेथड, सिलवट जिसे बोलते हैं, सिल आउट मेथड, वो क्या होता है। फिर इसके बाद अलग मेथड कौन से हैं जो आपको बताते हैं कि कितने क्लस्टर बनाने चाहिए, क्या मेथड्स हैं उसमें, सारी चीजें हम देखने वाले हैं। एंड एट द एंड आपके पास एक, एक क्यूरोसिटी मैं छोड़ूंगा कि के मीन्स प्लस प्लस क्या चीज होती है, और ये इससे भी एडवांस एल्गोरिथम है के मीन्स से, ठीक है। So we will see those things इंशाल्लाह इस लेक्चर में। और यहाँ पे मैं ये वाले लेक्चर की रिकॉर्डिंग स्टॉप करता हूँ, नेक्स्ट लेक्चर में अभी मिलते हैं।